एक ऐसी बिना लहसुन प्याज की bharwa shimla mirch की सब्जी लेकर के आई हूँ जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और अगर आप इसे किसी पार्टी में बनाएंगे तो वो पार्टी में सारे डिशेस में एक यूनिक डिश हो जाएगी और ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। Hello everyone, आप सभी का मेरे channel foody's world with Jaya में स्वागत है। आइए इसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने छह shimla mirch ली है। इसे हम नाइफ के हेल्प से ऊपर वाले पार्ट को कट कर देंगे इस प्रकार से, और जो अंदर में बीज या किनारे में जो वाइट वाले पार्ट लगे होती है ना shimla mirch में, वो आप स्पून के बैक साइड से या फिर नाइफ से इस तरह से निकाल देंगे। और इसी प्रकार से मैं सारे shimla mirch को कट करके तैयार कर लेती हूँ। अब इसे हम साइड में रख देंगे और एक कढ़ाई लेंगे, इसमें तीन चम्मच के करीब तेल डालेंगे। मैं यहाँ पे सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और फिर हींग डालेंगे। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है bharwa shimla mirch के स्टफिंग में। फिर इसमें वन टीस्पून के करीब घिस करके अदरक डालेंगे। आप यहाँ पे अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे दो बारीक कटा हरा मिर्च डाला है। मिर्च को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें दो टेबलस्पून के करीब कटी हुई धनिया पत्ती, एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल करके इन सब चीज़ों को एक मिनट के लिए स्टर फ्राई कर लेंगे। फिर अब इसमें मैं यहाँ पर पांच उबले आलू लिए हैं जिसे मैंने मैश कर दिया है। उन आलूओं को इसमें डाल देंगे। आलू को आप तीन से चार सीटी आने तक उबाल लें, फिर उसे ठंडा करके छील लें। छिलके को निकाल करके मैश कर लेंगे। अब आलू को इन मसाले के साथ मिला देंगे अच्छी तरह से। फिर इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। फिर आधा छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। फिर इसमें एक छोटा चम्मच अजवाइन और आधा छोटा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। अजवाइन से भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर इन सारे मसालों को आलू में अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक भूनेंगे।
इस तरह से मैंने आलू में सारे मसाले को अच्छी तरह से मिला दिया है और इसे चार से पाँच मिनट तक भून लिया है। आलू भून चुके हैं तो अब इसे एक अलग बाउल में निकाल करके इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और आप ये देखें, मैंने आलू सारे निकाल लिए हैं। फिर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें एक चौथाई कप मूंगफली के दाने और एक चौथाई कप काजू लेंगे और इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। इसे रोस्ट करने के लिए मैंने कोई ऑयल नहीं लिया है। आप देख सकते हैं काजू और मूंगफली अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। फिर कढ़ाई में दो छोटा चम्मच तेल डालेंगे और जो हमने शिमला मिर्च काट करके रखा है ना, उसे इसमें डाल करके अलटते पलटते हुए थोड़ा सा सेक लेंगे। इसे हमें बहुत सॉफ्ट नहीं करना है, इसमें क्रंचीनेस बनी रहेगी। हम दो मिनट के करीब सेक लेंगे और ये सिक चुका है। इसके स्किन पे आप देख सकते हैं मार्क्स आ चुके हैं। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और शिमला मिर्च को भी थोड़ी ठंडा होने देंगे। आप देख सकते हैं चारों ओर से अच्छी तरह से ये सिक चुका है। फिर जो हमने मूंगफली और काजू को रोस्ट किया था वो भी ठंडे हो चुके हैं। तो इसे हम दरदरा पीस लेंगे। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। इसे भी मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। अब हमारी शिमला मिर्च भी ठंडी हो चुकी है और हमारी आलू की स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है। तो अब एक शिमला मिर्च लेंगे और उसमें अच्छी तरह से आलू की स्टफिंग को दबा दबा करके भर देंगे इस प्रकार से। इसी प्रकार से सारे शिमला मिर्च को अच्छी तरह से आलू के स्टफिंग से भर लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने सारे शिमला मिर्च भर लिए हैं। मैंने यहाँ पे कुछ ग्रेटेड पनीर लिए हैं जिसे मैं शिमला मिर्च के ऊपर इस प्रकार से दबा दबा करके अच्छी तरह से प्रेस करके लगा दूंगी और एक तरह से जो आलू की स्टफिंग है उसे सील कर दूंगी। अब कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल लेंगे और उसमें पलट करके पनीर वाले साइड से शिमला मिर्च को रखेंगे और इसे हम हल्का सेक लेंगे बिल्कुल गोल्डन कलर आने तक। और आप ये देखिए गोल्डन कलर आने तक मैंने सेक लिया है। अब उसी कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसमें दो छोटे इलायची, लौंग और जीरा डालेंगे।
फिर इसमें हम जीरा को चटकने देंगे। फिर इसमें धनिया पत्ती और कसूरी मेथी डाल करके एक मिनट तक सेक लेंगे। फिर इसमें एक छोटा चम्मच पुदीना पत्ता भी डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हमारी ग्रेवी में कोई भी कड़वापन नहीं रहेगा। बहुत ही बैलेंस ग्रेवी बनेगी, लेकिन बहुत ही स्वाद बनेगी। एक मिनट सेकने के बाद इसमें मैंने यहाँ पे तीन चौथाई कप टोमेटो प्यूरी डाला है। अगर आपके पास टोमेटो प्यूरी नहीं है तो फिर आप तीन चार टमाटर को ले लें और उसे पीस लें और हमारी प्यूरी तैयार है। इसे भी तेल में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हल्दी डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर रेगुलर वाली, फिर इसमें आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे ग्रेवी में कलर बहुत अच्छा आएगा। फिर इसमें एक छोटा चम्मच जीरा और डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। फिर इसमें एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर, आधा छोटा चम्मच सौंठ यानी कि सूखी हुई अदरक का पाउडर डाल करके इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से टमाटर वाली ग्रेवी में मिक्स कर देंगे और इन्हें तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। फिर इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और इन्हें भी अच्छी तरह से मिला लें। इसे बीच-बीच में चलाते हुए भूनेंगे ताकि तली में मसाले चिपके ना। आप देख सकते हैं किनारे से ये तेल छोड़ दिया है। इसे भूनते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। फिर से इसे एक बार मिक्स कर दें। फिर यहाँ पर दो बड़ा चम्मच हंकट डालेंगे। हंकट के लिए आप क्या करें, दही को एक छन्नी पे डाल करके फ्रिज में रख दें। इससे दही हमारी खट्टी भी नहीं होगी और उससे सारे एक्स्ट्रा पानी है जो है वो निकल जाएगी और हमारी हंकट तैयार हो जाएगी। और दही को भी ग्रेवी में अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट भून लेंगे। फिर इसमें हमने जो काजू और मूंगफली का पीस करके पेस्ट बना के रखा था उसे डाल देंगे ग्रेवी में और उसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये तेल छोड़ दिया है। तो फिर इसमें थोड़ा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा चीनी डालेंगे। चीनी डालने से हमारी सब्जी मीठी नहीं होगी, बहुत अच्छा बैलेंस इसका टेस्ट आएगा। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर दो टेबल स्पून इसमें दूध की जो मलाई होती है ना वो डाल लेंगे। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो मार्केट में जो फ्रेश क्रीम मिलती है ना, आप यहाँ पर वो भी ले सकते हैं। इससे बहुत स्मूथनेस आती है ग्रेवी में और बिल्कुल पार्टी वाली जो बाहर हम होटलों रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, वो वाली टेस्ट आती है इससे। ये डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पर मैंने करीब दो कप यानी कि चार सौ एम एल के करीब पानी डाला है, जिसे मैंने गर्म करके डाला था। यहाँ पे आप गर्म पानी ही डालें, इससे ग्रेवी की टेस्ट बहुत अच्छी बनती है। तीन चार मिनट पानी में उबाल आने के बाद हम इसमें तैयार शिमला मिर्च जिसे हमने भर के रखा था ना, वो डाल देंगे और इसे दो मिनट ग्रेवी में कवर करके पकाएंगे। और फिर एक बार लिड हटाने के बाद इस तरह से शिमला मिर्च को फिर से ग्रेवी में पलटते हुए दो मिनट और कुक करेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे और लिड को बंद कर देंगे फिर से। इस तरह से करने पे हमारी शिमला मिर्च में हल्का क्रंचीनेस भी रहता है और वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होती है, पर पूरी तरह पक जाती है। और दो मिनट कवर करके पकाने के बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हमारी shimla mirch की sabzi बिल्कुल तैयार है पार्टियों वाली। अब इसे मैं एक प्लेट में सर्व करके आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले हम प्लेट में ग्रेवी को डालेंगे और उसके ऊपर शिमला मिर्च रखेंगे। इसे सर्व करते समय आप शिमला मिर्च को बीच से कट कर लें और फिर इसके ऊपर थोड़ा सा पनीर ग्रेट कर लें इस प्रकार से, और थोड़ा धनिया पत्ती डाल करके इसे सर्व करें। ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप इसे एक बार घर में ज़रूर से बना करके देखें, आपको बिल्कुल पार्टियों वाला टेस्ट लगेगा। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ यानी कि चावल, पराठा, लच्छा ना लच्छा मिस्सी रोटी, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार लगती है और आप इसे अपने घर पे बनाएं, अपने मेहमानों को खिलाएं। ये डिश जो है आपके पार्टी की जान होगी, ये आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी। और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि आपको सारी notification मिलती रहे। और मिलते हैं हम फिर नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।